धौलपुर बजरंग दल ने पठान मूवी के पोस्टर जलाकर किया विरोध प्रदर्शन। धौलपुर की प्रमुख खबर। धौलपुर ज़िले में हिंदू संगठन शाहरुख खान की पठान मूवी के विरोध में उतर आए हैं। हिंदू संगठनों ने धौलपुर शहर में हनुमान तिराहे पर पठान मूवी के पोस्टर जलाकर विरोध जताया और चेतावनी दी कि हिंदू संगठन पूरे देश में इस मूवी को नहीं चलने देंगे। बजरंग दल के जिला संयोजक मनोज सोनी ने बताया कि शाहरुख खान द्वारा बार बार हिंदू मानदंडों का हनन किया जाता है, जिसको लेकर समस्त हिंदुओं में आक्रोश है। पठान मूवी का सभी हिंदू संगठन विरोध करते हैं और सभी सिनेमाघर वालों से अनुरोध है कि इस मूवी को अपने सिनेमाघरों में न लगाएँ। जिला सह संयोजक राम शर्मा ने कहा कि बॉलीवुड केसरिया रंग के खिलाफ नरेटिव चलाता है, नंगापन दिखाकर बेशर्मपन को आगे बढ़ाता है। यह फ़िल्म धौलपुर में ही नहीं, संपूर्ण भारतवर्ष में नहीं चलने देंगे। तमाम हिंदू संगठनों ने यह तय किया है कि हम सब कार्यकर्ता स्पष्ट कह रहे हैं कि इस मूवी का खुलकर विरोध किया जाएगा और पुतले जलाए जाएँगे। जिस भगवा रंग को हम अपने मस्तक पर तिलक लगाकर गौरवान्वित महसूस करते हैं, उसका अपमान नहीं सहेंगे। विरोध करने वालों में चंद्र प्रताप धाकरे, नरेश कुमार मथुरिया, शुभम श्रीवास्तव, दीपक पचौरी, रविंद्र कुमार, नवल, राजू निषाद, सुमित सक्सेना, अर्जुन राजौरिया, हर्ष गुधैनिया, कृष्ण पंडित, प्रवीण गौड़, सुमित सविता, विकास शर्मा आदि बड़ी संख्या में कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
भगवा रंग का ये अपमान, भगवा रंग का ये अपमान, भगवा रंग का ये अपमान, भगवा रंग का।
जय श्री राम। मैं मनोज सोनी, जिला संयोजक बजरंग दल धौलपुर। जो शाहरुख खान के द्वारा ये मूवी आ रही है पठान मूवी, उसका हम हिंदू भाई सभी मिलके विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हिंदू मानदंडों को नुकसान पहुंचाया है, उसमें भगवा का अपमान किया गया है। ये अपमान हिंदू सहेगा नहीं, इसका बहिष्कार करेगा और ये कहीं मूवी लगती है तो इसका भी विरोध करेगा। और हम टॉकीज वालों से भी कहते हैं इस मूवी को ना लगाएं। जय श्री राम।
जय श्री राम, वंदे मातरम। जैसा कि पठान भूमि में भगवा रंग का अपमान किया गया है, आप सभी को ज्ञात है भगवा रंग जो कि हम मस्तक पे लगाते हैं, उसके अपमान में हर हिंदू मैदान में है। अगर पठान मूवी कहीं भी लगती है, किसी भी टॉकीज में लगती है, उसका हम पुरजोर विरोध करेंगे। अगर वहाँ कोई तोड़ फोड़ या ऐसी कोई घटना घटित होती है तो उसके लिए टॉकीज खुद टॉकीज वाले खुद जिम्मेदार होंगे। इसलिए हमारा सभी से अनुरोध है, सभी हिंदू भाइयों से अनुरोध है, पठान मूवी को देखने ना जाएं और जिस भी टॉकीज में लगे उसका पूर्णतः विरोध करें। जय हिंद, वंदे मातरम।
पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो का पुतला जलाया। धौलपुर की प्रमुख खबर। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ शर्मनाक विवादित बयान देने पर पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी का पुतला जलाया गया। प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सिविल लाइन फाटक पर आक्रोशित कार्यकर्ताओं ने पाकिस्तान मुर्दाबाद, बिलावल भुट्टो मुर्दाबाद के नारे लगाए व पाकिस्तान को चेतावनी दी कि बिलावल भुट्टो जरदारी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मोदी जी से माफ़ी मांगे, अन्यथा बुरा परिणाम भुगतने को तैयार रहें। राजकीय विद्यालय में बाल संसद का हुआ गठन। धौलपुर की प्रमुख खबर। राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय अल्हेपुरा में आज दिनांक 17 दिसंबर 2022 को पीरामल फाउंडेशन की सदस्य निकिता गांधी फेलो के तत्वाधान में ईवीएम मशीन द्वारा मतदान प्रक्रिया द्वारा बाल संसद के सदस्यों का निर्वाचन किया गया। निर्वाचन में प्रधानमंत्री पद पर कुलदीप, शिक्षा मंत्री पद पर अंकित, स्वास्थ्य व स्वच्छता मंत्री पद पर प्रिया, पुस्तकालय मंत्री पद पर नंदिनी एवं कृषि मंत्री पद पर अंकित, सांस्कृतिक एवं खेल मंत्री पद पर आरती, प्रार्थना सभा मंत्री पद पर शिवा विजयी रहे। विजयी छात्र छात्राओं को संस्था प्रधान शास्त्रीलाल कौशल द्वारा पद की शपथ दिलाई गई। बाल संसद शपथ समारोह में पीओ श्रीमती सुषमा शर्मा, अध्यापक अमित, जितेंद्र, विनोद, युद्धवीर, श्रीमती ललिता, श्रीमती रूबी, श्रीमती रेणु, निकिता गांधी, फेलो वार्ड पंच अंजलि उपस्थित रहे। धौलपुर से रंजीत दिवाकर की रिपोर्ट।
आज हमारे राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय अल्हैपुरा में पिरामल फाउंडेशन की सदस्य निकिता गांधी फेलो के तत्वावधान में ईवीएम मशीन द्वारा मतदान प्रक्रिया द्वारा बाल संसद के सदस्यों का निर्वाचन किया गया। निर्वाचन में प्रधानमंत्री पद पर कुलदीप, शिक्षा मंत्री पद पर अंकित, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री पद पर प्रिया, पुस्तकालय मंत्री पद पर नंदिनी, जल एवं कृषि मंत्री पद पर अंकित, सांस्कृतिक एवं खेल मंत्री पद पर आरती तथा प्रार्थना सभा मंत्री पर शिवा विजयी रही। विजयी छात्र छात्राओं को संस्था प्रधान जी शास्त्री कौशल जी के द्वारा पद की शपथ दिलाई गई।
नौवीं अंतर संभागीय खेलकूद प्रतियोगिता में धौलपुर ने निभाई भागीदारी। जोधपुर धौलपुर की प्रमुख खबर। नवम राजस्थान राज्य अंतर संभागीय सिविल सेवा खेल प्रतियोगिता 2022 का आयोजन कार्मिक विभाग राजस्थान सरकार एवं जिला प्रशासन जोधपुर द्वारा जोधपुर गौशाला मैदान में किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत सभी संभागों की टीम विभिन्न खेलों में सहभागिता कर रही है, जैसे कबड्डी पुरुष महिला, बैडमिंटन पुरुष महिला, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट इत्यादि। धौलपुर ज़िले का प्रतिनिधित्व प्रमोद कुमार शर्मा, राज्य संदर्भ व्यक्ति राजाखेड़ा एवं जिला कलेक्ट्रेट से धर्मवीर सिंह एवं आस मोहम्मद ने भरतपुर संभाग की टीम में भागीदारी कर ज़िले का गौरव बढ़ाया। नवम राजस्थान राज्य अंतर संभागीय खेलकूद प्रतियोगिता 2022-23 का शुभारंभ गौशाला मैदान पर जिला कलेक्टर जोधपुर हिमांशु अग्रवाल, संभागीय आयुक्त केशी मीणा, स्थानीय विधायक, जनप्रतिनिधियों गण एवं धौलपुर में अतिरिक्त जिला कलेक्टर रहे नरेंद्र वर्मा सहित विभिन्न अधिकारी, कर्मचारी, जनप्रतिनिधि मौजूद रहे।
खेल 15 दिसंबर से 17 दिसंबर तक आयोजित हो रहे हैं। सरकार की मंशा है कि खेल के माध्यम से जो खेल प्रतिभाएँ हैं, उनको एक उचित मंच मिले। इस अवसर पर धौलपुर जिला प्रशासन एवं राजाखेड़ा प्रशासन के उपखंड अधिकारी देवी सिंह, विकास अधिकारी राकेश सिंघल द्वारा खिलाड़ियों का अच्छा प्रदर्शन करने की शुभकामनाएँ प्रदान की। राजाखेड़ा से बुद्ध सिंह उदनिया की रिपोर्ट।
शानदार मुकाबला चलता हुआ कबड्डी का मैच नवम राज्य स्तरीय वन पॉइंट टू बीकानेर भरतपुर संभाग और बीकानेर संभाग के बीच में कबड्डी का शानदार मैच का आयोजन किया जा रहा है। और रेड भरतपुर की तरफ़ से शानदार मैच और शानदार प्रदर्शन शानदार प्रदर्शन। ओके।
धौलपुर जिला अग्रवाल युवा महासंघ के पदाधिकारियों का हुआ स्वागत। बाड़ी की प्रमुख खबर। अग्रवाल नवयुवक मंडल बाड़ी द्वारा अध्यक्ष अमित मंगल की अध्यक्षता में जिला अग्रवाल युवा महासंघ धौलपुर की नवनिर्वाचित कार्यकारिणी के स्वागत समारोह का आयोजन गुलाब बगीची के पास बरखंडी महादेव मंदिर पर किया गया। अग्रवाल नवयुवक मंडल बाड़ी की टीम द्वारा जिला अध्यक्ष कपिल अग्रवाल, प्रखर मंगल, वरिष्ठ उपाध्यक्ष के के बंसल, महामंत्री शैंकी गोयल, कोषाध्यक्ष रवि मित्तल बसेड़ी, सूचना प्रसार मंत्री अंशुल गर्ग एवं मीडिया प्रभारी रवि गोयल दोपरा वालों का साफा व माला पहनाकर भव्य स्वागत एवं सम्मान किया। कार्यक्रम के दौरान नवनिर्वाचित जिला अध्यक्ष कपिल गर्ग ने बताया कि समाज से कुरीति को हटाना मेरा सबसे पहला प्रयास होगा। इसी क्रम में डॉक्टर प्रखर मंगल, जिला महामंत्री सैंकी गोयल, कोषाध्यक्ष रवि मित्तल ने अपने विचार व्यक्त किए। युवा प्रदेश सचिव रवि गोयल दोपरा वालों ने कहा कि हमारे समाज में गुटबाजी दिनों दिन बढ़ती जा रही है। इस द्वेष भावना को छोड़कर हम सभी को एकजुट रहना चाहिए। कार्यक्रम का मंच संचालन महामंत्री अंशुल गर्ग व एडवोकेट विपिन गर्ग द्वारा किया गया। कार्यक्रम समापन पर बाड़ी अध्यक्ष अमित मंगल द्वारा सभी का आभार व्यक्त कर धन्यवाद दिया। बाड़ी से राजू शर्मा की रिपोर्ट।
आभार प्रकट करता हूँ जो हमारे एक बार पर ये आ गए। मेरा तो एक ही कहना है, कभी भी कोई भी काम करो, सब मिलके करो मिलके करो। तो अपना अपने अंदर हमको होता है, अरे इसमें लड़ाई चल रही है आपस में, इसको मारो। जब हम लोग आपस में एक होंगे, दूसरे की हिम्मत नहीं हमसे हाथ लगाए कभी भी। इसलिए मेरा भाई आपसे ये निवेदन है, कभी भी आपस में अलग मत हो। ये और कोई भी प्रॉब्लम हो, सब मिलके काम करो तो तो मजा आएगा, नहीं कुछ नहीं है।
अहमदपुर गाँव में आम के पेड़ पर लटका मिला ग्यारहवीं कक्षा के छात्र का शव। देर रात को सोया था घर पर, सुबह मिली पेड़ पर लटकी लाश। पुलिस कर रही मामले की जाँच। बाड़ी की दुखद खबर। सदर थाना अधिकारी हीरालाल मीणा ने बताया कि गाँव अहमदपुर में किसी युवक के पेड़ पर लटके मिलने की सूचना पर वे जाब्ते के साथ मौके पर पहुँचे और शव को पेड़ से उतरवाकर मोर्चरी में पहुँचाया और पंचनामा करा पोस्टमार्टम की कार्रवाई की है। प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का है, जिसमें किसी प्रकार का कोई संदेह न हो और मामले की निष्पक्ष जाँच हो सके। इसको लेकर पोस्टमार्टम कराया है। घटना को लेकर खानपुर गाँव के सरपंच राजेश मीणा ने बताया कि 18 वर्षीय विष्णु पुत्र पूरन कुशवाहा ग्यारहवीं कक्षा में पास के गाँव कसौटी खेड़ा में पढ़ने जाता था। उसकी परीक्षा भी अच्छी हुई थी। ऐसे में अचानक उसने ऐसा क्यों किया, इसकी कोई जानकारी नहीं मिल सकी है। मृतक के पिता पूरन कुशवाहा का कहना है कि विष्णु उनकी पाँच संतानों में सबसे छोटा है। उसके दो लड़के बाहर काम करते हैं। परिवार में किसी प्रकार का कोई झगड़ा नहीं है, लेकिन अचानक से विष्णु का पेड़ पर लटका शव मिला है, जिसके बाद वे कुछ भी नहीं समझ पा रहे। पूरा परिवार गम के साय में डूबा है। डिप्टी एसपी बाड़ी मनीष कुमार शर्मा ने बताया कि पूरे मामले की जांच की जा रही है। प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का ही है। इसके कारणों का पता लगाया जा रहा है। बाड़ी से प्रमोद मुदगल की रिपोर्ट।
आज सुबह सूचना मिली कि गाँव तुरपुरा के पास शहर में एक लड़का फांसी लग, पेड़ से फांसी लगाकर लटका हुआ है। उस पर मैं जाब्ते के पहुँचा तो उसको बॉडी को हॉस्पिटल लेके आए। बाद पोस्टमार्टम परिवारजनों को लाश सुपुर्द की।
रोटरी क्लब ने लगाया निशुल्क हीमोग्लोबिन जांच शिविर। धौलपुर से खास खबर। एनीमिया मुक्त भारत अभियान के तहत रोटरी क्लब धौलपुर सिटी के द्वारा बाड़ी रोड स्थित रिनी हॉस्पिटल पर निशुल्क हीमोग्लोबिन जांच शिविर लगाया गया। इस अवसर पर रोटरी क्लब के अध्यक्ष डॉक्टर रेणु निखिल अग्रवाल ने कहा कि सामाजिक सरोकारों की श्रृंखला में हमारे द्वारा बच्चों के लिए यह शिविर लगाया गया है। क्लब निकट भविष्य में भी अपने सामाजिक दायित्वों का इसी प्रकार निर्वहन करेगा। डॉक्टर निखिल अग्रवाल ने बताया कि बचपन में बच्चों को उचित आहार देने की आवश्यकता है और मौसम के अनुसार फल और सब्जियाँ अनिवार्य रूप से आहार के रूप में लेनी चाहिए, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता में बढ़ोतरी हो सके। शिविर में आधुनिक मशीन द्वारा करीब 50 बच्चों एवं वयस्कों के खून की जांच की गई। इस मौके पर रोटरी अध्यक्ष डॉक्टर रेणु अग्रवाल एवं रोटेरियन डॉक्टर निखिल अग्रवाल मौजूद रहे। जांच के अनुसार कम हीमोग्लोबिन वाले बच्चों और वयस्कों की निशुल्क दवा वितरित की गई। धौलपुर से एडवोकेट रंजीत दिवाकर की रिपोर्ट।